ऐसे आपके पास है पास क्क्या होता है जो भी आपका कोड होगा ना उसका लार्स को चैक करेगा लाज डिशा क्या मतलब अगर तुम्हारे पास पास इखा हुआ इसमें सबसे पैदे आपके पास क्या है लुफार सिक्स क्या है तुम्हारे पास बीचिश ने हमें सिक्स क्या है इता हमें शया लांस सब्सक्राइब कि चेक डिजिट करना एक्टूल में लास लुजल में लास बाकॉट को चैकना ये बात समझा इकुछannahud चैकट इजट पीजर वीजिट वा साने डिजिट रिनस्कोड कैlles कीजिट वार यूजिंग अलब जरुने बाकि दूसरे numbers को use करते हैं यवाद समझाइगे last digit of a code को check करना कि वह सभी है या नहीं है बाकि दूसरे numbers को check जरुरी नहीं कि छोट जरुरी नहीं कि 8 numbers बस याद रखना चेक डिजिन एक ऐसा error checking method होता है इसमें last digit of a code misprint mistype हो सकता है उसको check करने के लिए हम बाखी रिमेनिंग डिजिट पर यूज़ करेंगे चलो चैक डिजिट की एक्जैम्पल भी लिख ली अच्छा बच्छो यह जो अपर आपके पास नमबर आपको तू दिया वाए तू के उपर यह गिसम पुजिट की अगाँ थे के पाएं पौजिट फूजीट डॉजा स्वी नाॉज प्ररषिजिट की अ ऐगική पोजिशन डिजिट फो डिजिट वाएं न गौजिट फोजभ इस नैंग्ट फोज जीरो डिजिट फाइव सबनें डास दियद श क करना प्राइब यड़ शुै बच्चो एक्सप्रेशन आप डिजित भी आगए आपके पास एक्सप्लेइं करने को आए एक्जैम के अंदर के बच्छट एक्सप्लेइड करें चार पॉइंट लिखें कि पड़ीड होता है यह एक्जैम में सवाल आया था इस प्र एक्स्थ एंतर आप चैट रिasında बसक्ति इस क्रेंद बॉइकिश ड्यक जण भॉज़द एंधर पॉप्ट बताताउव बाटक नुबर वन क्या है पॉइट रिछिट के अजेर्डिश डा एक मॉडून नूस करता है मॉदूल इस आ सब्सक्राइब理 कि इक रियूद करने के बाद कि रिवाइण के बाद उन बोदो इक ऐसा फंट्शन था जो डिवाइड करने के बाद यानि के मौड फंक्शन था इचे लिख लेता हूं में यह कैसा मौड फंक्शन था जिसमें अगर 25 को टू से डिवाइड करोगे तो रिमेंडर क्या आएगा वाइगा चाहिए यह मौड किया अच्छा डेव भी बतारे तो इसी के सास्थ डेव क् आपके पास मौडूल जादर समाल होगा किसमें चेक विजिट के अबर मौडूल का साइन होगा परसंटेज पहला पॉइंट होगी है यह दूसरा पॉइंट होगी है यह दोनों आपको टिक करें तीसरा बच्छो डेटा एड़ नजाएट हुड़ा यह दो होता है कि समें यह लास्स में करें लास्स को मिस्टा आखेस अदि अधिए अपैंड इस लास्स में क्या लिखाव आपना चौहता कर्वां चौहता वां लिडिटा रेकल्कूलेट होगा और कम्पेर्ड होगा टुच्थ और तो यह चार पोइंट आपको लेकने होंगे लेकलो अपने पर आसे लिखेंगे निखेंगे ने लिखेंगे नंबर 102 के नेचे लिखेंगे झालो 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 चलो आगे ऑच्छा पिटाइब ये वाला पॉइंट अपने बाद ऊपर लेखियो कि च्क डिजिट और इंटिपाई यह वो डिटा को च्रैक करता, जो है क्यों यूं आते हैं। यह भार कोड़े हैं हुई कि यहां खी जीजी कहलता है। तब भार कोड़े को चेक Secret만 ना चेक डिजिट किलाएगा उस लाज सिची टॉफ अकोड को चेक करना चेक डिजिट किलाएगा यह भी लिखा वैं उसी को टेक करें चलो यह लिखने हैं अपने बास में बच्चो चेक डिजिट के आपको मैं तीन केस करवाँ वहां कि लिखो अपने पास केस नमर वोन 13 डिजिट का ISBN डिजिट होगा 13 डिजिट आइस बेर 15 तरफी के सवाल आगेंगा थ्री डायपस और फूसिंट तीन तरीके के सवाल होगा आपके पास पहले का नाम है 13-20 दूसरे का नाम है साथ 7-digit of a code और तीसरा केस होगा 6-digit idea ये तीन केस होंगे आपके पास और बच्चो algorithm is given in the question हाँ ये सबसे important बास हर हरिकेस के लिए algorithm यानि कि way given हो गा हर केस के लिए algorithm या method given różगा सवाल हर केस के लिए algorithm या method given होगा सवाल का र GC चलो आगे लगो इस पेज पर जितना भी लेख खावा है वो सब मैंने करा दिया मेरे स्क्रीन पर जो लेखा है हां चलो अच्छो यह पॉइंट पर लेखें एक सो जो पर यह लेखें चैक डिजिट में ना दो तरीके के सवाल होते हैं पहला सवाद आप कैलकुलेट करते हो चैक डिजिटु को हां पहलतारी एलास एक लिजिट आफा को आपकोसिया ने के चैस नWS कोरोंगे। केश नहीं है दो तरगी की सीधियों होती है तू ताइपस अब कुष्टन नमबर वान फाइंड ये कैल्कुलेट इस चेक्टिजिए नमबर टू वेरिफाइड इस चेक्टिजिए चल्ट ये सब बात है आपके बस लिखी हुई हाँ जो मैंने आपको भी पढ़ाया ये सब पेज नमबर वेरिफाइड पर लिखावाया कि पास अना बस ये देख लो कि चेक्टिजिए यूस होता है बार कोट के अंदर बार कोट के लास्ट इंकरेक्ट होगा उसको वेरिफाइड करेगा प्रड़क कोट पे इंटरनेशनल सेंडर्ड बुक नमबर पर चाहिए और वाहिकल इडिटिफिकेशन नमबर की स्कैनिंग को यूज करते हैं पासवेपर मैं आचुके ना पीपी को लिख हूँ ठीक है ये वही लाइन है जो अभी मैं आपको लिखवाई थी कि चेक्टिजिट आर यूस करेंगे मोडूलू बढ़ा चुका हूँ आपको उसके बाद डेटा लास में एड होगा दूसरा पॉइंट तीसरा चेक्टिजिट इंटर डिजिट्स आर कंपेर्ट चैक पॉर यह हो चुका है एक्जाम में एक और सवाल आया के वाई कितने तरगी की एरर हैं जो चै यह भी एक सो दो पे लिखावाए ना एक सो तीव लिखावाए पेशिन नमबर बन जीरो सिर्ट पास से बर को से लिखें स्क्राइब की चैक डिजिट के यूज सुफाइंड फॉलेविंट आप अरे नमबर वान इंकरेक्ट डिजिट एंटर यह क्या होता है एक्जैम्पल लिखेंगी क्या मतलब 5327 दालना था सुरी 5307 दालना था तुमनीं क्या इंटर कर दिया विटा 5327 वलत इंटरी कर दी ना अब चाहिए इस आर्रोड डिटैक करेंगा कौन चैक नमबर टू ट्रांस पोजीशन एर्र के आंदर आपके बस दो नमबर आपस में एक्स्चेंज जेंगा यानिकि 5307 कर दिया तुमने और एक्च्वल में क्या था 537 तो कौन से दो रंबर एक्च्वल है निए तरी और ठीके चलो ओमिट्टिट का मतलब उता है खा जाना हाँ यानि के 537 आपने 5307 में से आप खा गए आप 0 खा गए तो क्या हो गया 537 घरत हो गया ना भाई नेक्स आज़े 5307 फाइव थिरी बन सेविन एक्षा डिजिट वाले हां ठीके यह मिट्ट की एक सेंपल हो गई और यह एक्ट्र डिजिट की एक साफ तक यह चलो पूलिटिक एरर क्या होता है किशीच पड़िया और मुझे बट्र फूरी टिक हम उनिटी वोड़्ट का हमतला वोता है सुनने में गल्ल क्यों आपको बुले ता तो आपको 30 आपके पास अडिक करेगा से गान अगर मैं आपको बोलूँगा कि कोई नंबर है 5307 और 30 को आपस में मिस्प्लेस कर दिया मेरा बिटा दो अलग अलग मतलब है एक ही बात है इसका मतलब क्या है अब बता है इसका मतलब क्या है आपने नंबर वाले इसी की दूसरी ग्जैम्पल किया हुए कि आपको अब बोला कि आप लिखेंगे वाला नंबर वाला और आपको जो नंबर वाला बोले नंबर वाले लिखो अगर आप मिस्मैच करोगी तो कौन सा रोगा फोरेंटे कर रहा है अब चैक अच्छा यह देख बिटा अगर यह आपकी लाइबरेरी का कोई नंबर है लाइबरी मतला बुक का कोई नंबर बुक के नंबर को आप होते हैं आई-एस-बीन अभी पढ़ाया है ना आई-एस-बीन क्या था इस इंटरनेशनल स्टेंडर्ड बुक नंबर में सारे डिजिट आपकोड नहीं सि इसके दो चीजिए या तो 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 फाइंड चेक डिजिट करोगे या तो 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 वेरिफाय करोगे चाहिए ना या तो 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 फाइंड करोगे या तो तो वेरिफाय करोगे अच्छा अब फाइंड और वेरिफाय आने वाला हमार पास बच्छो हर सवाल में एक अल्गॉर् कि पूरिधे एक सोचारि आहे इस सवार को सरसाम इस वाप से कह róż glory आपके पास बूपनबर मेरे जो श réflशे का हैं इसको समझेगा बच्छो आप से कह रहे क है रहे कि हैस और नंबर है aten आपको बता अब लेखोंगी और आंगा डी बोलोगे और रहा आपको सवाल किरा हुँगा सवाल से पहले आपको कह रहा है वह आपके पास एक इस अल्गॉर्दम को मैं पहले आपको समझाता हूँ, बिल गई यह अल्गॉर्दम का मतलब है method to find check data, exam में given नहीं आप, given in question यह exam, algorithm to find check data, बच्चों पहला है से अब जरा मुझे बताएं, सारे all numbers को आपको क्या करना है, एड, excluding the check date का मतलब है last digit of a number को add, नहीं करना, अच्छा, add all the odd number, बच्चों, odd number में अभी आपके लोगे, sir, odd number, बेटा, odd number की position, मैं यहाँ पर लेकरा हूँ, आपके लिखो, odd number की position, position जो भी होगी न, odd number को, यानि के सुनना मेरी बाद, 1, 2, 3, 5, जड़को, 1, 2, 3, 4, 5, बताओ, odd number क्यों से, position की बात करें, उस position पर कुछ भी हो सकते, got it, सही है, position की बात करें, अब आजो अगला सब, अगला इसका वो, part 2, at all the event number, position, and multiplied by what, 3, and multiply करना है, उसके बाद किस से बिटा, 3, मैं यहीं पर रोख रहा हूँ, step 1, step 2 करके दिखाँ आपको, आजो, इसके नीचे सवाल है, आजो, algorithm और सवाल, दोरन दिखाँगा, बच्चों, बोल्ट पर देखनें, दो मिनिट, फिर आप सारे सवाल करेंगे, बिटा, step number 1, जो आपके पास है, 1, 1 ये करो, ये, देखो, मैंने कहा, पहले तो ये नमबर आपको दिए मैं, आपने इस नमबर के उपर, numbering करो, देखो, सवाल में numbering होगी, ये है ना number तुमार मुझे बताओगे, कि odd number कौन कौन से, अब देखो, confusing part क्या है, तुम नाइम को बोलोगे हो, ये odd है, बिटा सुनना, position को करना है, one odd है, बिल्कुल सही है, three odd है, बिल्कुल है, five odd है, बिल्कुल है, seven odd है, चाहिए, position को देख रहा हूँ, number को नहीं देख रहा हूँ, चाहिए, अब confuse कहां पर होँगे, अगर आपने number को सेचा, तो आप confuse होँगे, चाहिए, चाहिए, पहले सेब के अंदर, अगर आप देखो, मैंने position देखी, nine को यहां लेग दिया, eight, three, zero, eight, eight, बच्चों कितना answer आगिया, 36, चाहिए, अब बताओगे, odd हो गया, even number की position क्रेट बताओ, two, यानिके seven, फिर four, फिर six, फिर eight, फिर ten, फिर twelve, बच्चों, इन numbers को, जो odd, even वाले थे, even वालों को यह लिखा वाले होँगे, ठीक है, तो समझ आ रहे हैं, ठीक हो गया, और algorithm में लिखा है, जो भी तुम्हारा answer आएगा है, तो किस तो में reply करना बिटा, लिखा वाले algorithm में देखो कहा लिखा हो, लिखा हो, चाहिए न, मैंने multiply कर दिया, मेरा इसका answer आगिया, 75, साहिए न, दोनों step मेरे होगे, पहला भी होगे, और दूसरा भी होगे, देख रहे हो, यह दूसरा step यहाँ पर करें मैंने, बच्चों, तीसरा step दर पढ़ किया बता है, add all the step 1 and step 2, and divide by to finder, बच्चों remainder को क्या बलते हो, चाहिए आज जो उसको दर दिवाइड करते है, मैं बडरी दिवाइड कर दो, बच्चों, 36 plus 75 क कितना होगा, 111 किसे डिवाइट करना है 10 से बितना रिमेंटर रा कैलकुरेटर के बागए 111 दिवाइट बाइट 10 11 11 जा पॉइंट में जाना है रिमेंटर निकाला है 10 को किसे करूं 10 10s है कितना होता है 100 10 11 जा 1 10 तो आगे क्या करना वह भी लिखा बहाँ पड़ो अधर्वाइज सब्ट्रेक्ट दार्मेंडर फ्रॉंग एंड तो गेड़ जानी के आपने अपने इसको समझ आई बात 10 से मानेस करवा दिया 10 से मानेस करवा दिया अपने रिमेंडर को तुम्हारा अंसर क्या आया आई यादि यह सही बात सिवाद चेक करा दो जी तो मैंने आपको सॉल्व एक्जैंपल करेंगे अगर तुम्हारा बोलो सब्क्राइक अधरवाइस से सब्सक्राइक अधरवाइस थे मेंडर ऐसे आ जाता तो वही है तुम्हारा सब्सक्राइब और ऑट बैगन आपकों देर्फ देखें और बचन और शॉल्ट ऐसावाश मिन्हार पने अग्जंपनकर देखें बनके आपने टारिक यह वाले एक्जाम्पिर करें यह ना एक्जाम्पिर वही उसी का पार्ट है जी वही आए इन नंबर में शुरू कर वाले तू मेरे साथ शुरू कर ले कि पहले स्थाप के अंदर साथ-साथ को ना ओ ले दें ओ और नंबर की पोजिशन यह वह सुआ है और नंबर और अवर और अउठ अपने तो फाइंड और टाकूट तो फाइंड करेंगे ठीक है जैनी कि 9 इदर आजाएगा इदर आजाएगा और नमबर की जो डिजिट है नाइन फिर इदर आएगा फिर सिक्स फिर टू फिर दी लो पहले सेब का अंसर क्या आया थर्टी पॉर इविन नमबर की पोजिशन जो डिजिट है ये इविन वाले ये एविन वाले नमबर को मैं एड करें जब एविन नमबर को मांडिप्लाइट पैच्छी करा एविन नमबर को एड करके मैंटिप्लाइट पैची करा कांसर क्या आया थर्टी नाइग अब 34 प्लस 39 दिवाइद बाइट न विदाउट कैल्कुलेटर जी वाइट में ना ना विदाउट कैल्कुलेटर रिमेंडर के साथ अब तरी रिमेंडर एट से मानस कर दो ठीको फटीव यूर अंसर शैविन को ठाओ और ऊपर चेक डिजिट में लिटो अब पर यह वह वह बोलें ने अब तरी अच्छा आगे सब का अंसर आगे है सब्सक्राइब बच्छा आप देखो मैंने आपको बुलते हैं हर सवाल के दो पार्ट है आपने फाइंड चेक डिजिट कर लिया अब आप क्या करने जा रहे है वेरिफाई वेरिफाई कभी अल्कॉर्डम वही है पूरा वह यह अल्कॉर्डम बस एक पर किया पर कि उसमें लाज सजिट अपक ओड़ फाइंट करना होगा इसमें लाज सजिट अपकोड के वेरे होग़ा कि तुक को ने और चारी होगा तो तुम्हें क्लूंड करनाel तो तुम्हें क्या करना होगा एंकलूड करना होगा हमाज आगई क्यों करना होगा इंगलू बाई जब आप पहला वाले सेफ कर रहे थे इदर देखो इसके अंदर तुमने लाज सजिट आफ अगोड को फाइंड किया था या नहीं किया था और जब पहले सेफ के अंदर तुम यहां पर तो कुछ नहीं ना एक्स्क्लूड को रोगे इंगलुड करो है क्रहोंगे क्योंकि चाले शी को दिशक करना है उसी तो चेक करना हैá चैलो बच्यपीन आगया आएग्सेंप्र आतुटार सुथे नमबर 106 लड़कों स्नमर के उपर और लिखने बस on वोलिखने किसा और नंबर है और आप और नंबर को साहने नो बस बाइए हैं करते ना जा नीचे रहे हैं से नीचहें लिखने हैं सबस्क्तार के साह्त करते हैं ये यह को भोढ़ हुआ है यह इंखर मिश्रण सा कहने हैं अ क्なので here Simple नंडर को तुमने आय yum beverage रोंसले में उसांड है नागी व मारे व और में consegu है साथवेन नंबर को एड करके मैडिप्राइट जिरी करूँ कि सारे विन नमबर को आइड करके गिरा इवन नमबर तु जब सबको एड करा मैंडिप्राइड का चरी करा फिर आंसर आगे क्या 69 आगे बच्छो अब बच्छो स्टेप बन स्टेप टू को मैं प्लस करकी परसंदेश के साइन का मतलब होता है रिमेंडर फाइंट रिमेंडर क्या गया बच्छो अ भाइक जो मैंने भी सवाल किया आशिर उसके जीरो का मतलब किया है चाहिए पर अगले सवाल यह सवाल भी देहीं एक सवाल मैं बस इतना मतादू सब सब्सक्राइब करने के बाद में रिमिंडर क्या या तू का मतलब समझ जागे हैं ठीक है नीचे वाला सवाल खुद करके देंगे वाला और मुझे बताओ वैलेडें या इसी से यह याल कॉंद पेज नंबर एक फार कि आप कि आप कि कि आप कि आप कि आप कि अ सबस्क्डेर पर करें। अगे लिखो रिमेंटर इस नॉट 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 इस सोलिगरू तर इस नॉट इस नॉट कॉ पेज नमर 109 पे आपके पास डूसरा केस आ गया और दूसरे केस को आप बोलते हो जो कि चैक डिजिट होगा तो यह रहे हैं इसके राइट साइट पर गोड़ा वो क्या होगा चैक डिजिट होगा चैक डिजिट होगा चैक डिजिट होगा किस से बिटा अपनी पोडिशिट होगा चैक डिजिट होगा तो तुम्हारा यह तो वह बात होगा जब तुम्हारा यह तो बात होगा जब लेकिन अगर validation वाला आगया, उसकी बात यहां लेकी भी है, अगर remainder 10 होगा, तो check digit valid है, अगर remainder 10 होगा तो check digit valid है, यानि कि दोनों चीदों को उसने बता है, क्या दोनों चीदों है आशर, कि अगर तुम check digit find कर रहे होगे, तो remainder gives a check digit, और अगर check digit given होगा, और remainder 10 तुम्हारे 10 बताओ, कि ये तुम्हारे पास part A है ना, इसका तुम्हें चेक डिजिट find करना है या तो मैं इसका find करना है ना, मुझे बताओ, इसकी position का है, डिजिट position का है, लिखनी पड़ेगी, लिखनी पड़ेगी, कहां से लिखों, left से, right से, कैसे पता left से, कैसे नहीं, मैं कहता ये बात सवाल में given है कि position कहां से start हो रही है, left, right, कहां लिखा सवाल, ओपर लिखावा है, ये क्या लिखावा है, ये क्या लिखावा है, ये, आई समझ, क्योंकि अगला पार्ट जब आएगा ना, उसमें right से करवा दो, आपको सवाल में, ये important बात है, ये लिख लो अपने कि पोजिशनिंग left side से होगी, सवाल में एक्जाम ने given दिया तो, चालो, आओ, मेरे साथ करवाई करा है, अगला पार्ट में, left side से, आपने बोला, one, two, three, four, five, six, seven, large digit of a code को find करना है, ये जो check दिर होगा, चलो, बच्चों, four, one, four, two, two, four, three, four, three, four, three, four, three, twelve, four, one, four, five, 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 six, zero, zero, seven, eight, six, seven, six, seven, number one हमारा हो चुका है, seven, one में ये था, इस एप two में क्या है बच्चों, सबको आपस में आड़ करना है, आई एड़ कर देते हैं, जब मैंने सबको आड़ करा है, मेरा हैं से क्या बना, 106 नी, पक्य बच्च, आठ बारा, एक सो पांच मने हैं, एक सो पांच मने हैं, एक सो पांच को मैं जब डिवाइड करूंगा, आई रेमेंडर के साथ आई नाइटी नाइन और डिमेंडर इस श्च अच्छ एक लैन लेकिस, पौइननमर फोर में देखो किया बहुत हैं, और रिमेंडर किसा, जो रिमेंडर के साच एक जेट का मतलब कहते हैं, वही तुम्हार क्या है, करने कि तुम है तो सवाले एक तो थो proper करता है उसमें और अगर रेमेंडर तो आगे वाले सवाल के लिए ना किया कि від तॉम जय से पता लेगा। चाहरे भाई of a code अगर क्रॉली है और मैं तुम्हें बहुए हैं जिसको पहले करें तो बता हूंगा ना मैं तो जब यह जगह फाली है तो तुम यहां पर लिखोगे ना बच्छे तो तुम्हारे चक विचित क्या गीया विटा проблемासर अब नीचे वाला सवाल करेंगे उसमें आपको बताना है कि वह valid है या invalid और valid कपो का बताओ कि मुझे जब remainder 10 है पूरी चीज़ है हाँ या एक्स को बताना है कि वह valid है या invalid बच्छो इसके अपर मैं नम्बरिंग के साट करी लेफ साइट से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और फिर 8 चलो बच्छो पार डी के अंदर तो वैलिड या इन्वालिड इन्वालिड इसमें तो लिखना है कि भाई इसमें तो सिर्फ आंक से लिखना है है इसको छोड़ो पनेशन यहां ब list करो जहां जैपर बाले में तुसका अंसर लिखना है कि रिमिंडे टैन आएगा तो यहां पर वैलिड या इंवालिड इन्वालिड to तो हमने क्या करा हमने पिटा 3 पूरा मैटिप्लाइ करा पोजिशन करके 3 1 जा 3 2 2 जा 4 4 3 जा 12 4 0 जा 0 5 0 जा 0 6 4 24 75 जा 35 सब को add करा मेरा अंसर क्या क्या गया जाएं ग्या जाएं अंसर पॉच्छ यह वेंटी एट को 11 से डिवाइट करा अग्या आएंटी एट जाहिएं एट से इलेवन को 78 से डिवाइट किया 1177 रिमेंडर टैन नहीं आया रिमेंडर टैन जब लिखो अग्या सब्सक्राइट कि अंपुए लिक दो अच्छाएं आग्युन किया वह वाहिएं लिक्त किया कर्णाब लिक्टर कॉर लिक्यों देंड़ अच्छ के कि और इस नहीं गारा रहा है चेक बिजाए टिया इन्वेलिट वह रिमेंडर इस नौट इस नहीं आया पस चलो आगे तो अगला केस ये कौन से पेश पर लखागा है अब सुनें आप बाई यहां पर पूरा वोई चक्कर है यहां बट एक जी जरह मैं आपको बताओ इस सवाल में पोजिशनिंग कहां से साट होगी राइट से लेट से बोलो राइट तो यह लेख लो अपने बास इसी सवाल को पोजिशनिंगे साट होगी कहां से बच्चो किसे रिखाओ यह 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 अब बत्चो जी क्योंकि सवाल जीट का है बटाँ जीट इटिफिकेशन नमबर ठीक है बटाँ आजो लड़को पोड़ पर देखना दो मिनिट के लिए पहले अल्गॉर्दम पढ़ते हैं इसका हां अल्गॉर्दम मुझे बताओ कि आप लोग इसको हालेट करो हां अब यह तुम बोर गॉर्दम सवाल में गिविन होगा तो भाई यह सवाल ही तो है और के विन नहीं सवाल सबसे पहले सब्सक्राइब के अंदर हर नंबर मैंटिप्ला होगा अपनी पूजिशन से दूसरे में पिटा एड़ आप होंगे सारे के सार्ट और आपस में मैंटिप्लाइब हो जाएंगे तीसरे में डिवाइड बाइलेवन वही है अभी तक तो इप दे रिमेंडर इस जीर सब्सक्राइब करें कि हम लोग सब पर हमने नंबरिंग करी राइट साइट से वाइन टू थ्री फोर फाइब और सिक्स सिक्स पोड़ जा सिक्स पोड़ जा इस फोड़ जा ट्वेड़ ना करके दिखाऊ इस प्राइब स्थे थे उस तक पुड़य काल है ने कि चुले महीं करता हूँ आंस विए जी प्राइब बसक्राइब पढ hesब पाना को सब्साइब का प्र उकषिद्म ने इत्वल्धा थे हैं अटिकत नमस्य करता है कि प्लाइब बसक्शियव कर स्कशिव बसक्त कि स्क्राइब छो्यिद बच्चों इनको एड कर आंसे क्या है ता इसको एंसे क्या है सेवेंटीटू को डिवाइड बाइवें करना है 11, 6, 66, रिमेंडर इस लेट इमीन सुमार रिमेंडर आने के चाहिए ता रिये लिख को अपने पास रिमेंडर इस नौट इक वस्टीरो डैड मीन्स क्या होगा यहां लिखो इन्वालेड नीचे वाले करके दिखाओ पर शाबश्य शेम अलगर्दव यह वालेड है यह वालेड है यह वालेड है शोड़ दो शोड़ दो शोड़ दो शोड़ दो पाइट दो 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 आपसमें प्लस करा सबको 77 77 is your answer and then divide by 77 को जब 11 से डिवाइट करूंगा 1177 जब रिमेंडर दीर होगा तो क्या होगा अगला सवाल find the check digit करने सवाल में find the check digit करने क्यों आप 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 40 आप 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 कि अल्ग वर्दम दिखाऊं कि इस वाला पिट आप लेट आए ते ने जब आव सो रहे थे जब मैंने पड़ाइए कि इस वाला पिट आप लेट आप लेट आप लेट आप लेट आप कि इसमारा आप वाला आप्यो आप दोगल याप जाए एंटार आप लूग मैं अश्र ने वडर के थाट आप लोगान चाहिए कि अच्छी कि ने कि अच्छी है कि अच्छी है कि अच्छी है योगारा पाईफ आप देके किए पच्छो एक्षा में आपको पढ़ाया शुरू के अंदर चैक डिजित पेटे कितने तरगी के एरर को पाइंट करते ही चार तरगी के वहने बताए बॉलो तुम में लिखा कर आए था था वह ट्रांस पुजिशन और बुलो तुम में लिखा किया था दो लिखने में आपको आप लेखे इस एक जांपिल है एक जांपिल देरें है इस टेक से झाल झाल कि दन बच्चो कि यह सब मैंने आपको चेक डिजिट करा दिया नाच वापको होंवग दे रहा हूं मैं होंवग क्या है पेज नंबर एक सो बारा से पेज नंबर एक सो बाइस सब देखो बेटा सारे वोई सवाल है कि मैं आपको पिराज चुदा हूं एरे चारी मैंते हैं जी जी लिखो आप इंशाल्ला पेफर के बाद अन्हें क्नाही हा रम दो आपकशमल गया है क्यों प्याओ śथंग क्यों आपको यां जापकू मन ह對 आपकूमधंगS आपकूम्धंग्स है वायाू बादये है ट reserv किष्गca